गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ में हिंदी का चैप्टर सिक्सटीन पढ़ेंगे, जिसका नाम है दृढ़ निश्चयी सरदार। तो देखिए, सरदार और <clears throat> लौह पुरुष के नाम से प्रसिद्ध वल्लभ भाई पटेल का नाम बड़ी श्रद्धा और आदर के साथ समूचे देश में लिया जाता है। उनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 को एक कृषक परिवार में गुजरात के बोरसद तालुके के करमसद गाँव में, ग्राम में श्री झवेर बाई के घर में हुआ था। इनके पिता श्री झवेर स्वतंत्रता संग्राम के एक वीर सैनिक थे। यानी ये जो थे, ये गुजरात में पैदा हुए थे और इनके पिता एक कृषक थे और स्वतंत्रता संग्राम के सैनिक भी थे। फिर देखिए, स्वाभिमान और देशभक्ति इन्हें अपने पिता से ही विरासत में मिली, क्योंकि इनके पिता भी बड़े स्वाभिमानी और देशभक्त थे तो ये भी आगे चल के बहुत बड़े देशभक्त बने, स्वाभिमानी बने। तो देखिए, ये इनको इनके पिता से विरासत में मिली। 1913 में उन्होंने बैरिस्ट्री पास की। बैरिस्ट्री एक वकालत की पढ़ाई होती है, तो वो इन्होंने पास की। 1920 ईस्वी में वे असहयोग आंदोलन में कूद पड़े और जो गांधी जी द्वारा चलाया गया असहयोग आंदोलन था, फिर 1920 में ये उसमें उनके साथ शामिल हो गए। उनका संपूर्ण जीवन वैसे तो प्रेरक प्रसंगों से भरा पड़ा है। प्रेरक मतलब प्रेरणा देने वाले, है ना। प्रसंग मतलब इस तरह की आ, क्या कहना चाहिए, घटनाओं से भरा पड़ा है। लेकिन हम यहाँ उनके जीवन का एक प्रसंग ही बताने का प्रयास करेंगे। यानी हम इतने सारे प्रसंग एक चैप्टर में नहीं बता सकते हैं, तो एक प्रसंग ही यहाँ पर बताया जाएगा। तो देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरदार पटेल स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री बने। यानी जब आज़ादी मिली भारत को तो उसके बाद सबसे पहले जो गृह मंत्री बने वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। उन्होंने सर्वप्रथम देसी रियासतों को भारत में मिलाया। यानी जो हमारा भारत था वो छोटी छोटी रियासतों में बटा हुआ था, तो उन्होंने क्या किया कि उन छोटी छोटी रियासतों को वापस भारत में मिलाया और भारत को सबल बनाया। सबल मतलब मजबूत बनाया। यह एक बड़ा कठिन और दूरदर्शिता का काम था। यानी ये एक बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि हर छोटे व्यक्ति जो थे वो छोटी रियासत के जो सरदार थे वो नहीं मिलना चाहेंगे। तो फिर देखिए उन्होंने, लेकिन दूरदर्शी इन्होंने बहुत दूर की सोच करके ये काम किया। वे देश को संगठित और शक्तिशाली देखना चाहते थे। वे स्वाभिमानी व्यक्ति थे, यानी वो अपने देश को बहुत मजबूत, ताकतवर और साथ में मिला हुआ देखना चाहते थे। बहुत स्वाभिमानी व्यक्ति थे ये। उन्होंने देश के स्वाभिमान की भी सदा, उन्हें देश के स्वाभिमान का भी सदा ध्यान रहता था। यानी उन्होंने अपने ही नहीं बल्कि देश के स्वाभिमान का भी हमेशा ध्यान रहता था। फिर देखिए, एक बार वे सोमनाथ मंदिर गए। यानी वो एक बार सोमनाथ मंदिर गए। सूर्यास्त का समय था। सूर्यास्त मतलब सूर्य <clears throat> छिप रहा था।
समुद्र का दृश्य बड़ा ही मनोहारी था। मनोहारी मतलब बहुत सुंदर, मन को हरने वाला, यानी मन को अच्छा लगने वाला। फिर देखिए, सरदार समुद्र के तट पर सूर्य की ओर मुँह करके अंजलि से जलदान कर रहे थे। उस समय, शाम के समय ये क्या कर रहे थे? समुद्र के तट पर सूर्य की तरफ़ मुँह करके अंजलि दोनों हाथों में जैसे जल भरना, उसे उससे जलदान कर रहे थे। तीनों बार, यानी तीन बार उन्होंने जल चढ़ाया और तीनों बार जल चढ़ाते समय उनका ध्यान समुद्र में प्रतिबिंबित होने वाले सोमनाथ के भग्न मंदिर की ओर था। यानी जो वहाँ पर समुद्र में सोमनाथ के मंदिर की जो परछाई पड़ रही थी तो जब उन्होंने तीन बार अपनी अंजलि से जलदान किया तो तीनों बार उनका ध्यान उस टूटे फूटे मंदिर की ओर ही था सोमनाथ के। तीनों बार उनके मुख से निकला, मैं इसका पुनर्निर्माण करूँगा। और तीनों बार उनके मुँह से एक ही बात निकली कि मैं इस मंदिर का पुनर्निर्माण अर्थात दोबारा से निर्माण, दोबारा मरम्मत कराऊँगा। फिर देखिए, लौह पुरुष सरदार पटेल ने लाखों भारतीयों की भावनाओं का सम्मान करते हुए सोमनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। जीर्णोद्धार मतलब खंडहर का पुनः निर्माण कराना। तो सरकारी कोष से धन देकर उन्होंने सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण कराया। यानी उन्होंने इतने सारे भारतीयों की भावनाएँ जुड़ी हुई थी उस मंदिर के साथ में तो उनका सम्मान करते हुए उन्होंने सरकारी खजाने से पैसा दे करके उस मंदिर का दोबारा से निर्माण कराया, दोबारा मरम्मत कराई। उन्हीं के सक्रिय सहयोग से भारत का मान बिंदु सोमनाथ का प्रसिद्ध मंदिर आज गौरव से मस्तक उठाए स्वाभिमान की कहानी सुना रहा है। यानी उन्हीं की कोशिशों के फलस्वरूप आज वो इतने सही हाल में खड़ा हुआ है और अपने स्वाभिमान की कहानी सुना रहा है। दुर्भाग्यवश मंदिर पूर्ण होते समय सरदार पटेल दिवंगत हो गए। यानी तभी उनकी जब मंदिर पूरा होने वाला ही था, तभी उनकी मृत्यु हो गई। दिवंगत होना, निधन हो जाना। <clears throat> तब तत्कालीन राष्ट्रपति तत्कालीन राष्ट्रपति माने उस समय के जो राष्ट्रपति थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने सोमनाथ मंदिर का उद्घाटन किया। यानी वो उस समय नहीं रहे तो फिर उस समय के जो राष्ट्रपति थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने उस मंदिर का दोबारा से उद्घाटन किया। यह सच है कि आत्मसम्मान एवं राष्ट्रीय स्वाभिमान के लिए मर मिटना ही दिव्य जीवन है। यानी अपने स्वाभिमान और अपने देश के स्वाभिमान के लिए, अपने सम्मान और देश के स्वाभिमान के लिए मर मिटना ही दिव्य जीवन है। फिर देखिए, सरदार पटेल ने बड़ी समझदारी और दूरदर्शिता का परिचय देते हुए सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण कराया था। सरदार ने हमें एक मार्ग दिखाया।
कि हम राष्ट्रीय स्वाभिमान को किस प्रकार सुरक्षित रख सकते हैं। हमें उनके पद चिन्ह पर चलकर उनका अनुकरण करते हुए इस दिशा में सचेष्ट रहकर सचेष्ट रहकर मतलब कोशिशें करते रहकर, <clears throat> चेष्टा के साथ निरंतर कार्य करते रहना चाहिए। यही उनके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि कही जा सकती है। यानी यदि हम उन सरदार को सच्ची श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो हमें भी उनकी तरह से उनका अनुकरण करते हुए मतलब उनके इस दिशा में हमेशा निरंतर कार्य करते रहने चाहिए। तो यही उनके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि हो सकती है। तो आज के लिए आपको केवल इसके शब्दार्थ करने हैं, बाकी की एक्सरसाइज हम अगले टर्न पर सॉल्व करेंगे। Thank you.